नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Bioaman है और स्वागत करता हूं आपका Bioaman Point पर। Today in this video I will discuss about six kingdom classification. Six kingdom classification यानी कि छः जगत वर्गीकरण, ठीक है। फाइव Kingdom Classification जो कि आर एच विटेकर ने दिया था 1969 को, उसके बाद एक वैज्ञानिक आते हैं कार्ल वाउजेस। कार्ल वाउजेस ने सन 1990 को, ठीक है, Six Kingdom Classification को प्रस्तुत किया, दिया। Six Kingdom Classification में बेसिकली होता क्या है, इन्होंने तीन डोमेन दिए, लाइफ के तीन डोमेन यानी कि जीवन के तीन डोमेन दिए, ठीक है, और उन्हीं तीन डोमेन में छइयों Kingdom को रख दिया, ठीक है। अभी मैं आज सुबह की क्लास लेने से पहले क्या होता है कि मैं मॉर्निंग में जब उठता हूं तो मैं कमेंट पढ़ता हूं, ठीक है। तो कुछ कमेंट आते हैं जो देखो जो जैसा सोच रहा होता है वैसा लिख देता है। कुछ कमेंट अच्छे आते हैं, कुछ कमेंट बुरे आते हैं। कुछ कमेंट क्या होता है बच्चे और, और मतलब कुछ बातें होती है ना किसी से नहीं शेयर कर पाते हैं तो कमेंट में लिख के डाल देते हैं कि शायद भैया देख लें, है ना। एक बच्चा सुबह सुबह लिख मतलब लिखा, ये करीब पाँच से छः बजे का कमेंट है, ठीक है, मॉर्निंग में वीडियो देख रहा था, लिखा कि भैया दिमाग में कभी-कभी अचानक से क्या चलता है कुछ पता ही नहीं चलता है और परेशान हो जाता हूँ कभी-कभी, कभी-कभी लगता है कि सुसाइडल थॉट्स आते हैं, क्या करूँ। तो यार देखो, तुम्हारे दिमाग में अगर कुछ इधर-उधर की चीज़ें आ रही हैं, ठीक है, कभी-कभी डीमोटिवेशन आ रहा है, उदास हो रहे हो, कभी-कभी हताश हो रहे हो, तो ये कोई खराब बात नहीं है कि बहुत खराब बात है, है ना। अगर ऐसे थॉट नहीं आ रहे, हमेशा तुम जो है किसमें हो, हमेशा तुम ओवर कॉन्फिडेंस में हो, हमेशा तुम कॉन्फिडेंस में हो, तो वो खराब बात है भाई कि अगर तुम ओवर कॉन्फिडेंस में चले गए ना तो, तो बहुत नीचे गिर जाओगे। कभी-कभी डीमोटिवेशन, उदासी वगैरह ये सब चीज़ें आए ना तो आने दो, कोई बात नहीं, ठीक है। अपने दिमाग को तीन चीज़ों से भर लो, पहला नॉलेज, दूसरा स्किल्स और तीसरा एटीट्यूड, वो भी पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड से भरो, ठीक है। जितनी नॉलेज हो सकती नॉलेज इकट्ठा करो, इकट्ठा करो, इकट्ठा करो। जिसके पास जब ज्ञान हो जाएगा ना, ज्ञान कहते हैं ना विद्या ददाति विनयम, जिसके पास सच में नॉलेज होती है, सच में विद्या होती है ना, वो विनम्र हो ही जाता है, है ना। जितना नॉलेज इकट्ठा करोगे, अभी थोड़ा सा नॉलेज होगा ना, इस वजह से कहते हैं अधजल गगरी छलकत जाए, है ना। आधा ज्ञान है तो छलकते हुए जा रहा है, जब ज्यादा ज्ञान होगा ना, और ज्ञान होगा, और ज्ञान होगा, और ज्ञान होगा, एक सब्जेक्ट को पढ़ो अच्छे तरीके से, पढ़ते जाओ, पढ़ते जाओ, धीरे धीरे जब पढ़ोगे ना एक दो साल तो समझ में आएगा, अच्छा फिर तुम्हें थॉट आएंगे एमएससी कर लेता हूँ, मास्टर्स डिग्री लेता हूँ, पीएचडी करता हूँ, है ना, प्रोफेसर बनता हूँ, रिसर्च करता हूँ, बहुत बहुत है आगे बड़ी दुनिया, है ना। घर से बाहर निकलो, नए जगह पर जाओ, अपना जो न्यूरॉन्स का पाथ है ना, देखो क्या होता है बेसिकली, हम पूरा दिन जो काम करते हैं, ठीक है, आप सुबह उठते हो, ब्रश मंजन करते हो, फिर आते हो अपने बिस्तर में बैठ जाते हो, अपने वही दोस्तों से जाकर के मिलते हो, फिर आके घर में बैठ जाते हो, वैसा ही खाना खाते हो। तो ऐसा क्या होता है, वैसे ही न्यूरॉन्स, वैसे ही पाथ हमारे डेवलप होते हैं, ठीक है। करना क्या है, हमें नए लोगों से मिलना है, नए जगह पर बैठना है, नया कुछ खाना है, नए रास्ते ढूंढने हैं, नए रास्ते में चलना है। मैं पता है क्या करता हूँ, अगर मैं बताऊँ तो बड़े तुम्हें खराब लगे कुछ भी लगे, मैं कभी-कभी जैसे अपने घर आ रहा हूँ या कहीं और जा रहा हूँ, एक दो बार वहाँ पे गया तो फिर तीसरी बार मैं क्या करता हूँ, दूसरी बार क्या करता हूँ, रास्ता बदल देता हूँ, ठीक है, कहीं दूसरी जगह चला गया, दूसरी रास्ते से घूम टहल के पहुंच रहा हूँ। बोले अरे भैया कहाँ हो, दस मिनट में आना था, हाँ आ रहा हूँ बस रास्ते में हूँ, पता लगे रास्ता ही नहीं मिला मेरे को, है ना, कहीं दूसरे रास्ते पहुंच गया। ऐसे ही बाइक उठाया निकल गया, कहीं ना कहीं घूम रहा हूँ, टहल रहा हूँ, देख रहा हूँ, कहीं चाय पी रहा हूँ, कहीं लोगों कुछ लोग मिले, हंसते हंसते जा रहे थे, मैंने भी हंसा, स्माइल किया, हेलो हेलो बोला, हेलो और क्या कैसे हो, बात शुरू हो गई, बात करने लगा, है ना। तो ऐसे मैं करता हूँ। इससे क्या होता है पता है, इससे नए न्यूरॉन्स डेवलप होते हैं, नए पाथ डेवलप होते हैं, इससे हमारा दिमाग ना एक्टिवली रन करता है, थोड़ा सा मजबूत हो जाता है, शार्प हो जाता है, ठीक है। और याद रखना, तुम सबसे पहले अपने बॉडी पर ध्यान दो, अपने शरीर पर ध्यान दो और अपने दिमाग पर ध्यान दो, ठीक है। बॉडी मतलब मसल्स पावर को गेन करो और इसके बाद अपने माइंड पावर को गेन करो, ठीक है। नॉलेज को भरो, स्किल्स को सीखो, नई नई स्किल्स को सीखो और पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड को बिल्ड करो। जब भी तुम्हारे अंदर से ऐसे थॉट्स आएंगे यार तेरा कुछ नहीं होगा, बहुत तू तो बहुत खराब है ये बोलो नहीं, फिर उसको पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड में बदलना है। निगेटिव थॉट्स तो आएंगे, वो स्वाभाविक है, वो नेचुरल है और आने भी चाहिए। उन निगेटिव थॉट्स को आपको पॉजिटिव थॉट्स में बदलना है, वही सीखना है। इसी को कहते हैं पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड बिल्ड करना। तो आप लोग ना पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड को बिल्ड करिए। कोई और आकर के आपको कुछ बोल देना, उदास मत होइए, उसको बोलिए गॉड ब्लेस यू, भगवान तुम्हारी रक्षा करे, ठीक है। ये थॉट्स मेरे नहीं, ये थॉट्स तुम्हारे हैं। तुम मेरे बारे में गलत सोच रहे हो ना, तो गलत मैं नहीं, गलत तुम हो सकते हो, क्योंकि तुम हो तभी तुम सोच रहे हो। अच्छा मुझे एक बात, एक सिंपल सी बात बतानी, सिंपल सी बात, तुम क्या सोच रहे हो, तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है, ये तुम्हारे गर्लफ्रेंड और तुम्हारे बॉयफ्रेंड को भी नहीं पता होगा, ठीक है, जिससे तुम बहुत प्यार करते हो, जान से ज्यादा भी प्यार करते हो, है ना, या फिर अब तुम्हारे मदर और फादर, ठीक है, उनको भी नहीं पता होगा तुम क्या सोच रहे हो। तो कोई दूसरा व्यक्ति आकर के आपको कैसे कह सकता है कि यार तू बहुत खराब है, तू अच्छा नहीं दिखता, तू जो है कुछ नहीं कर पाएगा, जाके ये कर, जाके वो कर, ऐसा कर, वैसा कर। दूसरे का कहना क्यों मानते हो? मैं नहीं कहता कि किसी का कहना भी मत मानो, कहना मानो, ठीक है, सलाह उससे लो जो सच में सलाह देने लायक है।
ऐसे गली चलते किसी सलाह मत लो, नहीं तो परेशान रहोगे, उदास रहोगे, हताश रहोगे, ठीक है। सलाह लो जो ढंग की सलाह देता हो, बैठ के सही से बताता हो, है ना। वो अपनी बातें ही ना बताता हो कि बस उसने जितना किया वही बता रहे हो और कुछ नहीं बता रहा उससे ज्यादा, ठीक है। और आजकल तो ज्ञान तो फ्री में मिल जाता है, रास्ते में चलो कहीं भी जाओ, कोई भी मिला, हाथ रख का का चल रहा है, तुरंत ज्ञान दिया, निकल लिया, ठीक है। तो ऐसे वैसे लोगों से मत मिलो, उन लोगों से बात मत करो ज्यादा, लोगों के साथ मत बैठो। एक चीज जीवन में याद रखना, जो तुम ढूंढोगे वही तुम्हें मिलेगा, ठीक है। जैसा तुम सोचोगे वैसा ही तुम हो जाओगे, ठीक है। जिस तरह तुम सोचोगे, जैसे तुम्हारे विचार होंगे, तुम वैसे ही होना शुरू हो जाओगे, ठीक है ना। इसलिए अच्छा सोचो, अच्छी चीजों को ढूंढो, अच्छे लोगों से मिलो, तभी तुम अच्छे होगे। बाकी नो डाउट तुम लोग बहुत अच्छे हो यार, सच में बहुत प्यारे बच्चे हो। यूट्यूब पर आज के जमाने में इस मोबाइल फोन में ना, मोबाइल फोन तो है नहीं उधर रखा, मोबाइल फोन में इतना डिस्ट्रैक्शन होने के बावजूद भी आज आप इस वीडियो को देख रहे हो, सच में आप बहुत अच्छे बच्चे हो। और मैं गारंटी के साथ आपको कह रहा हूं, मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं, सच में आप लोग जीवन में बहुत अच्छा करोगे यार, सच में बहुत आगे जाओगे, ठीक है। सच में जिस फील्ड में भी जाओगे ना, सच में बहुत आगे जाओगे। इतने डिस्ट्रैक्शन आप लोग जाकर के मूवी भी देख सकते थे, आप लोग कॉमेडी वीडियो देख सकते थे, रील्स स्क्रॉल कर सकते थे, लेकिन नहीं, आप लोग वो सब छोड़ करके एजुकेशनल वीडियो देखने आए हैं, पढ़ाई करने आए हैं, आप नॉलेज लेने आए हैं, अपने दिमाग में कूड़ा भरने नहीं आए हैं, ठीक है। अपने दिमाग में गार्बेज भरने नहीं आए हैं, अपने दिमाग में नॉलेज भरने आए हैं। तो यार बताओ आपसे अच्छा कौन होगा? सच में खुद से सोचो यार, खुद से सोचो कि आपसे अच्छा कौन हो सकता है। इतने डिस्ट्रैक्शन को अवॉइड करके, छोड़ के, हटा के आप पढ़ाई करने के लिए आए हैं। सच में आप बहुत अच्छे हो, सच में, ठीक है। तो अब हम लोग पढ़ाई करते हैं, ठीक है, ताकि आपको कुछ नॉलेज भी मिल जाए। आज हम लोग बात करेंगे Six Kingdom Classification की, ठीक है। Six Kingdom Classification में कार्ल वाउजे ने 1990 में दिया, ठीक है। उन्होंने लाइफ के थ्री डोमेन दिए, लाइफ के तीन यूनिट दिया, बोला जीवन इन्हीं तीन यूनिट में है, ठीक है। बोला जीवन इन्हीं तीन यूनिट में है, इन्हीं थ्री डोमेन में है, तीन डोमेन में है, ठीक है। क्या? लाइफ, जीवन जो है सिर्फ और सिर्फ इन्हीं तीन डोमेन में है। पहला डोमेन है डोमेन आर्किया। क्या है? Domain archaea. डोमेन को ऐसे लिखेंगे, डोमेन आर्किया, ठीक है। सेकंड डोमेन जो दूसरा यूनिट दिया वो है डोमेन यूबैक्टीरिया, ठीक है। क्या दिया? डोमेन you बैक्टीरिया, ठीक है। फिर तीसरा डोमेन दिया इन्होंने, क्या दिया? डोमेन यूकैरिया। देखो पता है क्या किया कार्ल वाउजे ने, जो Kingdom मोनेरा था, five kingdom classification R H Whittaker ने दिया, उसमें जो Kingdom मोनेरा था, क्या था? Kingdom मोनेरा, उसी Kingdom मोनेरा को उठा करके दो Kingdom बना दिया। पहला kingdom archaebacteria and second kingdom is kingdom eubacteria, ठीक है। उसी Kingdom मोनेरा को उठा करके दो भागों में विभाजित कर दिया, पहला आर्की बैक्टीरिया एंड दूसरा you bacteria, ठीक है। उसी Kingdom मोनेरा को दो भागों में तोड़ दिया, लेकिन चार Kingdom बोले भैया कहां गए? Kingdom मोनेरा के बाद प्लांटी, एनिमिलिया, प्रोटिस्टा, फंजाई, ये कहां गए? तो इनको बोला ठीक है मैं रखता हूं। इनके लिए इन्होंने एक अलग डोमेन बनाया, डोमेन यूकैरिया, ठीक है। यूकैरिया में इन्होंने Kingdom प्लांटी को रखा, Kingdom एनिमेलिया को रखा, Kingdom प्रोटोजोआ को रखा और Kingdom फंजाई को रखा, ठीक है। तो बेसिकली इन्होंने क्या किया, कार्ल वाउजे ने थ्री डोमेन दिया जीवन के। पहला domain, domain archaea, domain eubacteria, domain eukarya, ठीक है। तो ये देखो एक दो तीन चार पांच और छह, छह Kingdom हो गए ना, क्या हो गए? छह Kingdom हो गए ना। बस जो Kingdom आर्किया के जो जीव थे वो सभी प्रोकैरियोट्स थे, ठीक है, आद्य थे, थोड़ा सा कम, कम अच्छे थे, कम अच्छे मतलब कम विकसित थे, और ये थोड़ा सा अल्प विकसित मतलब अति विकसित, थोड़ा सा विकसित थे, ये सभी यूकैरियोट्स थे, ठीक है। ये समझ गए। जैसे डोमेन आर्किया का एग्जाम्पल हो गया, मीथेनोजेम्स हो गया, मी-, जो मीथेन वगैरह जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं प्रोड्यूस करते हैं, हेलोफाइल्स हो गया, हाइपर थर्मोफाइल्स हो गया। हाइपर थर्मोफाइल जानते हैं क्या होता है? ए, जो 50-60 डिग्री टेम्परेचर, 70 डिग्री टेम्परेचर पर भी जो बैक्टीरिया या फिर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो करता है, आराम से रहता है, सोता है, वो कोल्ड ड्रिंक वोल्ड ड्रिंक पीता है, चिप्स वगैरह खाता है, ठीक है, जूस पीता है, बैठ के मस्ती करता है अपनी गर्लफ्रेंड के साथ, उस बैक्टीरिया, उस सॉरी बैक्टीरिया नहीं, उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म को बोलते हैं हाइपर थर्मोफाइल्स, ठीक है। थर्मो मतलब होता है टेम्परेचर से रिलेटेड है ये, ठीक है। फिर क्या है, डोमेन you bacteria के एग्जांपल क्या है, जैसे आपका हो गया माइकोप्लाज्मा हो गया, साइनोबैक्टीरिया, ये सभी किसके एग्जांपल है, डोमेन you bacteria के, ठीक है। इसके बाद डोमेन यूकैरियोटा आप जानते हैं, प्लांटी, एनिमिलिया, प्रोटोजोआ और फंजाई। तो ये थे जीवन के तीन डोमेन, लाइफ के थ्री डोमेन, जिसको दिया था कार्ल वाउजे ने। किसने दिया था? कार्ल वाउजे ने। तो ये जो होते, ये जो जीव है ना, थोड़ा सा प्रिमिटिव थे, का जो है Kingdom आर्की बैक्टीरिया, सॉरी हाँ आर्की बैक्टीरिया के जो जीव थे वो आद्य थे, ठीक है, लेकिन ये वाले थोड़ा सा अच्छे जीव थे। अगर और एग्जांपल देखें तो ये सभी प्रोकैरियोट्स थे, ठीक है। इसमें देखा गया कि कोशिका कला में पेप्टिडोग्लाइकॉन नहीं पाया गया, इसमें पेप्टिडोग्लाइकॉन नहीं पाया गया, लेकिन इसमें जो कोशिका कला थी, कोशिका भित्ति थी, उसमें पेप्टिडोग्लाइकॉन प्रेजेंट था, ठीक है। बाकी इनमें जो है सेल वॉल प्रेजेंट ही थी प्लांट में, ठीक है। ये एक जैसे मेन बड़ा एग्जाम्पल हो सकता है आपका, बड़ा जो है कैरेक्टर्स हो सकता है ना। तो ये था आपका Six Kingdom Classification. मुझे उम्मीद है आपको समझ आया होगा। मेरी पूरी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ में। जो भी टॉपिक आपको नहीं समझ में आए कमेंट करके बताइए, हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे, एक एक टॉपिक को डिटेल से पढ़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Wish you all the best, thank you.